जुड़ गया, लाइव है। स्वागत है दोस्तों study with smriti के एप्लीकेशन पे आपका, यूट्यूब चैनल पे भी। चलिए देखते हैं। धुरीना में ऑलरेडी जो है कोर्स बहुत सारा लगा हुआ है, आप जा करके चाहे तो परचेज कर सकते हैं वहाँ पे, ठीक है। फर्स्ट क्लास के बाद हम लोग वहाँ पे ऑलरेडी जो है ट्वेंटी क्वेश्चन, अगर आप ये लेक्चर नंबर टू देख रहे हैं तो लेक्चर नंबर वन में ऑलरेडी हम लोग टेस्ट नंबर वन का सारा एक्सप्लेनेशन कवर कर चुके हैं। ये एक्सप्लेनेशन नंबर टू है, तो प्लेलिस्ट में आप जा करके वहाँ पे सर्च कर सकते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन जो है क्वेश्चन नंबर 81 से यहाँ से स्टार्ट है साइंस का सेक्शन। तो आप लोग जहाँ पे भी टेस्ट दिए क्वेश्चन पेपर आप लोग के पास है, एटी नंबर, 81 नंबर पे आ जाइए और चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन दिया हुआ त्वरण, बल, कृतकार्य, आवेग। यहाँ पे इस साइड दिया हुआ, इंग्लिश में जो भी एग्जाम्स दे रहे हैं तो उनको दिक्कत ना हो उसके लिए हम बता दे रहे हैं। त्वरण मतलब होता है एसिलरेशन, बल मतलब हो गया फोर्स, कृतकार्य मतलब वर्क डन, आवेग मतलब हो गया इंपल्स। इसके बारे में बेसिकली बात हो रहा है। अब यहाँ पे इसका यूनिट्स दिया हुआ है आपको, मैच द कॉलम। तो इसके लिए बहुत आसान है, चार ऑप्शंस दिया हुआ है। अब एक बात बताइए, हम लोग कैसे कर सकते हैं इसको? बहुत सारा बात ऐसा सिचुएशन आएगा जब आपको चीज़ें पता नहीं होंगी कि कैसे करना है, तो उसमें जो जो चीज़ का आंसर पता होता है उसको मैच करते चलते हैं। सबसे पहले अगर हम देखेंगे तो त्वरण, त्वरण मतलब क्या होता है? एसिलरेशन। और एसिलरेशन क्या होता है? मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो मीटर पर सेकंड स्क्वायर कहाँ पे आ गया? Option number four. बल, बल हम लोग बार बार पढ़ते हैं, बल क्या होता है? न्यूटन होता है। बल का क्या होता है? न्यूटन होता है। बल का क्या होता है? न्यूटन होता है। बल का क्या होता है? न्यूटन। अगला है मेरा कृत कार्य, वर्क डन। वर्क डन हमेशा क्या आएगा? जूल में ही आएगा। वर्क डन हमेशा कहाँ आएगा? जूल पे। तो ये ऑप्शन हो गया जूल। आवेग क्या हो गया? इंपल्स। तो इंपल्स होता है न्यूटन सेकेंड, न्यूटन सेकेंड। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इस हिसाब से अगर हम मैच करें तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? ए का फोर, ए का फोर, बी का थ्री, सी का वन एंड डी का फोर। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। चलिए अब दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 82, एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन। बोल रहा है कि जब हम कुआं से पानी को बाहर निकालते हैं, कुआं से हम क्या कर रहे हैं? पानी को बाहर निकाल रहे हैं, तो डोल को हम पानी में डालें, पानी में डालने के बाद डोल को जब डुबा देते हैं और जब रस्सी खींचना शुरू करते हैं, शुरू करते हैं तो जब तक बाल्टी पानी के अंदर रहता है तो डोल बहुत तेजी से ऊपर आता है, लेकिन जैसे ही पानी तक आने के बाद वापस जब उस डोल को ऊपर की ओर खींच रहे होते हैं तो क्या देखते हैं कि डोल मेरा हो गया भारी। अब क्यों हुआ, कैसे हुआ, उसके बारे में क्वेश्चन पूछ लिया। पहले इसको फिगर से समझते हैं तब चीज़ें समझ में आएगी। मान लीजिए ये मेरा कुआं है, ये क्या है? मेरा कुआं है, ठीक है, ये कुआं है। कुआं के अंदर क्या किए हम? एक डोल डाले, रस्सी, कुआं का पानी यहाँ तक भरा हुआ है, रस्सी यहाँ पे डाले और यहाँ पे जो है डोल से पानी हम डुबा करके रखे हुए और डोल को खींचना शुरू किए। तो ये पॉइंट मेरा ए है, ये पॉइंट मेरा बी है, ये पॉइंट मेरा सी है।
अब देखिएगा ध्यान से, जब तक मेरा डोल पॉइंट ए से बी की ओर घूम रहा होगा, यानी कि पानी के अंदर में ही है, तो हमको डोल क्या लगेगा, हल्का लगेगा। जैसे ही हम बी से ऊपर ओर उठेंगे, बी से सी की ओर जाना स्टार्ट करेंगे, उस समय क्या होगा, मेरे को डोल भारी लगेगा। अब सवाल ऐसा क्यों? जब तक कोई भी चीज पानी के अंदर होता है तो एक उत्प्लावन बल लगता है। पानी के अंदर कोई भी, जब कोई भी चीज रहता है उसके ऊपर क्या लगता है, उत्प्लावन बल लगता है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, अप थ्रस्ट फोर्स। क्या बोलते हैं, अप थ्रस्ट फोर्स, उत्प्लावन बल। अब यहाँ पे दो तीन पॉइंट अपने को पता होना चाहिए कि उत्प्लावन बल जो होता है, जिसको हम लोग थ्रस्ट फोर्स बोलते हैं, अप थ्रस्ट बोलते हैं, ये ऊपर की ओर लगता है। ये किन चीजों पर निर्भर करता है, उत्प्लावन बल किन चीजों पर निर्भर करता है दोस्तों? सबसे पहले याद रखना है, जो पानी है, इस पानी का घनत्व अगर मेरा अधिक होगा तो लगने वाला उत्प्लावन बल भी मेरा क्या हो जाएगा, अधिक हो जाएगा। बोलेगा सर ऐसे समझ में नहीं आया, हमको कुछ एग्जाम्पल बताइए। बिल्कुल बताते हैं। समुद्र में कोई भी जहाज, पानी जहाज जब चल रहा होता है, वो समुद्र में चलते चलते जैसे ही नदी के पास इंटर करता है, नदी के तरफ, या नदी से चलते चलते समुद्र की तरफ इंटर करता है, तो क्या देखने को मिलता है, नदी का पानी में जो होता है नमक की मात्रा क्या होती है, कम होती है, तो घनापन क्या होगा, पानी का कम होता है, तो उस वजह से उत्प्लावन बल क्या होता है, कम लगता है। तो जब नदी में कोई तालाब या नदी या कोई तालाब में जब कोई नाव चल रहा होता है, उस नाव को उठा करके समुद्र में ले जाएंगे तो क्या देखने को मिलेगा, जब नदी या कोई भी तरीके से अगर हम देख लेंगे तालाब में जब कोई नाव को रखते हैं तो घनत्व अगर कम होगा तो नाव क्या हो, पानी के अंदर ज़्यादा डूबा हुआ रहेगा, क्योंकि उत्प्लावन बल क्या हो लगा, कम लगेगा। लेकिन उसी नाव को उठा के समुद्र में डाल देते हैं तो उसका जो पहले दो मीटर डूबा हुआ था, अब देखने को मिलेगा कि डेढ़ ही मीटर डूब रहा है, ज़्यादा नहीं डूब रहा है। क्यों? क्योंकि पानी का खारापन बढ़ गया, खारापन बढ़ गया यानी पानी क्या है, ज़्यादा घना है, और घना ज़्यादा है तो उत्प्लावन बल क्या है, अधिक लग रहा है। यही रीज़न है कि एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि लोहा जो होता है पानी के ऊपर डालेंगे तो लोहा क्या होता है, डूब जाता है, गिर के अंदर सतह में चला जाएगा। लेकिन उसी लोहे को अगर हम मरकरी के ऊपर डालते हैं तो मरकरी में डालने से क्या देखते हैं, लोहा मरकरी के ऊपर क्या होता है, तैरता है। मरकरी मतलब पारा। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि पारा का जो घनत्व है बहुत अधिक होता है, जिस कारण जो उत्प्लावन बल लगाता है पारा इतना अधिक है कि लोहा भी उसके ऊपर क्या होता है, तैरता रहता है। इस पॉइंट को याद रखना, क्लियर है? तो उत्प्लावन बल जब द्रव में है तो उत्प्लावन बल लग रहा है, जिस वजह से डोल क्या होगा, डोल का वजन हल्का महसूस होगा। लेकिन जैसे ही सतह से ऊपर आ गया तो अब इसमें उत्प्लावन बल नहीं लग रहा है, उतना ज्यादा नहीं लग रहा है। बोलिएगा सर उतना ज्यादा नहीं लग रहा है, ये वर्ड क्यों यूज किए, कॉन्सेप्ट सही कर लो बॉस, रटाएंगे नहीं आपको। कॉन्सेप्ट ये है कि दोस्त बाहर हम डोल से बाहर आ गए, पानी से बाहर आ गए तो ऊपर क्या है, हवा है। तो हवा भी तो एक द्रव की तरह ही काम करता है, भले ही गैस है, लेकिन हवा भी क्या है, एक फ्लूइड की तरह काम करता है, जिसको हम लोग बोलते हैं द्रव। तो एयर हो या गैस हो, दोनों फ्लूइड की तरह बिहेव करता है। हम लोग थर्मोडायनेमिक्स वगैरह ये सब में पढ़ते हैं। तो अभी के लिए लॉजिक क्या है नहीं है वो छोड़ दो, बस मेरी बात को याद रखना कि हवा भी क्या है, एक द्रव की तरह काम करता है, भले वो क्या है, गैस है। क्यों? फिजिक्स में, फिजिक्स में क्या है, हवा को भी हम लोग क्या मानते हैं, द्रव की तरह एक क्वांटिटी मानते हैं, उसमें भी प्रेशर वगैरह निकालते हैं, फ्लो निकालते हैं, ठीक है ना। जबकि केमिस्ट्री में अलग चीज़ होता है। तो फिजिक्स में इस चीज़ को याद रखना। तो हवा हमको पता है कि जितना घनापन कम होगा उत्प्लावन बल कम लगेगा, और जितना घनापन बढ़ेगा उत्प्लावन बल उतना अधिक लगेगा। इसी क्वेश्चन को आप जाके देखिएगा, प्रीवियस ईयर में पूछा हुआ है कि एक वस्तु हवा में रखा हुआ है, एयर में, एक वस्तु हाइड्रोजन में रखा हुआ है गैस में, एक वस्तु नाइट्रोजन में रखा हुआ है, एक वस्तु पानी में रखा हुआ है, और एक वस्तु खारा पानी में रखा हुआ है, यानी पानी प्लस नमक दोनों मिक्सचर है। तो option number A, option number B, option number C, option number D, option number E, ये पांच ऑप्शन में से सबसे ज्यादा उत्प्लावन बल कहाँ होगा? तो अब एक बात देखिए, सबसे ज्यादा घना कौन सा होगा? पानी सबसे ज्यादा घना होता है और उसमें नमक मिला दिया तो घनापन और बढ़ गया, तो सबसे ज्यादा अधिक उत्प्लावन बल कहाँ लगेगा? ई पे। इससे कम कहाँ लगेगा? पानी पे। इससे कम घना कौन सा है? हवा है, तो फिर यहाँ लगेगा। हवा से फिर कम घना कौन है? नाइट्रोजन। नाइट्रोजन से सबसे कम घना कौन सा है? हाइड्रोजन। यानी हाइड्रोजन इतना कम घना तो होता है उसका कि उसमें उत्प्लावन बल क्या होगा? सबसे कम लगेगा। अब ये लॉजिक पे नहीं जाना, बस याद रखना घनत्व से कैसा संबंध है उत्प्लावन बल का, सीधा सीधी संबंध है। घनत्व बढ़ेगा उत्प्लावन बल बढ़ेगा, संबंध कैसा है? सीधा। अब जब क्वेश्चन को वापस आते हैं, ये थ्योरी था, कॉन्सेप्ट था। अब देखते हैं हम लोग कि जब कुएं से पानी की बाल्टी ऊपर की ओर खींचते हैं तो हमें महसूस होता है कि बाल्टी क्या हुआ है, पानी की सतह। चलिए ऑप्शंस पढ़िए। पहला ऑप्शन दिया हुआ है it has become heavier above the surface of water, पानी की सतह से ऊपर ऊपर आने पे क्या हो जाता है? भारी हो जाता है। और बोल रहा है कि पानी की सतह से ऊपर आने पे हल्का हो जाता है, दूसरा ऑप्शन। तीसरा बोल रहा है कि आकर स्थिति खो बैठती, बाहर आकर के स्थिरता खो बैठती, स्थिरता खो बैठती है, एक लॉजिक थोड़ी ना, बाल्टी में तो हिलने उलने लगता है, भूत थोड़ी ना आया उसमें। पानी से बाहर आकर उस उसे द्रव्यमान मास में वृद्धि हो जाती है। अरे भैया एक चीज याद रखना है, ये जो मास का वृद्धि और वेट का वृद्धि का बात कर रहा है ये बिल्कुल गलत वाला बात है, क्योंकि मास जो होता है, जो द्रव्यमान होता है, वो संसार में किसी भी कोने में चले जाएंगे, द्रव्यमान कभी भी परिवर्तित नहीं होता है। केवल कौन परिवर्तनशील होता है? वो होता है भार। अगर चंद्रमा में चले जाएंगे तो भार कम होगा, लेकिन द्रव्यमान मेरा क्या रहेगा? वही रहेगा। तो ये स्टेटमेंट भी गलत है, सारा स्टेटमेंट गलत है। केवल ऑप्शन नंबर कौन सा सही है? ऑप्शन नंबर ए सही है, क्योंकि जैसे ही हम पानी की सतह से ऊपर आएंगे हमको क्या महसूस होगा कि डोल मेरा भारी हो गया, क्योंकि अब उत्प्लावन बल पहले पानी लगा रहा था, अधिक लगा रहा था, अब हवा लगा रहा है, हवा का लगाया उत्प्लावन बल क्या होगा? हमेशा कम होगा, यानी अपथ्रस्ट फोर्स पानी के द्वारा अधिक लगाया जाता है। खारा पानी रहेगा तो और अधिक लगाएगा। इसीलिए अगर आपसे पूछा जाएगा कि समुद्र में जाकर के हम कूदने का कोशिश करते हैं तो तैरना वहां पे आसान है, क्यों? क्योंकि समुद्र में तैरते हैं जब तो वहां का पानी कैसा है? खारा है, तो उत्प्लावन बल जो मेरे ऊपर लग रहा है, पानी में डूबने से बचाने के लिए जो बल लग रहा है उत्प्लावन बल, वो क्या लग रहा है? अधिक, तो हमको तैरना वहां पे क्या हो गया? आसान हो गया। और मीठा पानी में या नदी का पानी में क्या हो गया? वहां पे खारापन कम है, तो उत्प्लावन बल कम लगेगा क्योंकि पानी कम घना है। और यही मृत सागर में चले जाते हैं, डेड सी, वहाँ पे इतना नमक है, इतना नमक है कि वहाँ का डेंसिटी यानी घनत्व क्या है? बहुत ज़्यादा अधिक है। जब घनत्व बहुत ज़्यादा अधिक है, डेंसिटी बहुत ज़्यादा अधिक है, तो उस केस में क्या होता है? उत्प्लावन बल इतना ज़्यादा लगता है कि कोई चाह करके भी वहां पे डूब नहीं सकता है। आ गया समझ में बात? चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखते हैं एटी थर्ड क्या बोल रहा है कि इलेक्ट्रिक मोटर जो हम लोग जब जलाते हैं तो वोल्टेज कम होने से जल जाता है, क्यों ऐसा होता है? बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है, बहुत अच्छा अच्छा चीज़ है। चलिए इसको हम लोग देखने से पहले इसको पूरा अच्छे से इसका साइंस को समझ लेते हैं, ताकि ये क्वेश्चन आप किसी भी तरीके से आए तो आप चुटकी में क्या कर सकते हो, सॉल्व कर। पावर इज इक्वल टू क्या होता है दोस्त, याद रखना है V is equal to I. बिजली में जब भी हम लोग पावर निकालते हैं तो होता है voltage into current, voltage into current. अब एक बात बताइएगा, जब भी कोई मशीन बनता है तो उसके पीछे पावर आउटपुट उसका लिखा रहता है कि मशीन जो है इतना पावर कंज्यूम करेगा। तो मान लीजिए अगर किसी कंज्यूम का पावर लिख दिया कि इसका पावर जो होगा 220 होगा और एक मशीन का लिख दिया पावर 400 होगा, यानी कि कुछ भी कर लो इसको 220 होगा तभी ये क्या होगा, चलेगा। 400 लिख दिया, इसका मतलब जब भी इस पे 400 पावर मिलेगा इसको, पावर मतलब करंट और वोल्टेज का जो प्रोडक्ट होता है उसी को क्या बोलते हैं, पावर बोलते हैं। जब मिलेगा इसको तभी वो चीज़ चलेगा। अब देखना ध्यान से मेरी बात को समझना, यहाँ पे क्या हुआ, पावर हमको 220 चाहिए था, तो हो क्या रहा था कि अगर 220 वोल्ट का सप्लाई था तो करंट एक एम्पियर आ रहा था, ये दोनों मिलकर के हमको पावर कितना दे रहा था, 220, 220 मेरे को पावर मिल जा रहा था, और इसीलिए मेरा अप्लायंस क्या हो रहा था, चल रहा था, क्योंकि 220 चाहिए तो वोल्टेज इंटू करंट क्या किए, मिला दिए, बड़ी चल गया। अब हम क्या किए, कुछ नहीं किए, हम वोल्टेज बहुत डीम हो गया मेरा, वोल्टेज हो गया मान लो 50 वोल्ट, लेकिन अभी भी इसको चलाने के लिए कितना चाहिए, 220 चाहिए। यानी इसको कंपनसेट करने के लिए क्या करना होगा, इसको करंट को बढ़ाना पड़ेगा, यानी अब करंट ज़्यादा फ्लो करेगा उस डिवाइस के अंदर। अब एक बात बताओ, जो डिवाइस में करंट कम फ्लो करता था पहले तो डिवाइस चल रहा था, अब अचानक से करंट मेरा बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा तो करंट से क्या होगा, अगर उसका कैपेसिटी को एक्सीड कर देगा तो क्या हो जाएगा, जल जाएगा। इसलिए कम वोल्टेज में कभी भी कोई चीज़ जलाते हैं चलाते हैं तो जल जाता है, क्योंकि जब वोल्टेज कम होता है तो करंट क्या होता है, अधिक फ्लो करता है, क्योंकि पावर क्या चाहिए उसको तो फिक्स्ड है उस मशीन को चलने के लिए। मान लो अगर मेरा फ़ोन को चलना है और चलने के लिए मेरा फ़ोन को पता है कि इसको जो पावर है इतना वाट चाहिए ही चाहिए, ठीक है ना, इसका पावर मान लो 600 वाट है तो 600 वाट चाहिए ही चाहिए। अभी 600 वाट जो होगा वो कैसे आता है, वोल्टेज इंटू करंट। अब वोल्टेज घटाएंगे तो करंट बढ़ाना पड़ेगा, और वोल्टेज बढ़ाएंगे तो करंट घटाना पड़ेगा, इसी चीज़ को याद रखना है। तो इसीलिए हाई वोल्टेज में भी प्रॉब्लम है, लो वोल्टेज में भी प्रॉब्लम है। तो लो वोल्टेज में क्या दिक्कत होता है कि वोल्टेज जब कम होता है तो करंट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, करंट बढ़ जाएगा तो ऑब्वियसली बात कोई भी डिवाइस क्या हो जाएगा, जल जाएगा। क्लियर है? तो चलिए ये कॉन्सेप्ट था, अब क्वेश्चन का ऑप्शंस के हिसाब से इसको डील कर लेते हैं। इलेक्ट्रिक मोटर जम क्यों जाता है, तो पहला बोल रहा है कि वे अधिक विद्युत धारा खींचते हैं जो वोल्टेज के प्रति लोमुनापाती यानी कि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। क्या ये बात सही है?
क्या ये बात सही है? बिल्कुल। अभी हम क्या देखें, करंट बढ़ेगा वोल्टेज घटेगा, वोल्टेज बढ़ाएंगे करंट घटेगा, दोनों को बैलेंस होगा तब हमको क्या मिलना है, पी, क्योंकि हमको पावर तो चाहिए ही। अब पावर किससे मिलेगा, करंट को मल्टीप्लाई करेंगे वोल्टेज से। अब वोल्टेज को घटा दिए तो करंट बढ़ाना पड़ेगा, और वोल्टेज को बढ़ा दिए तो करंट घटाना पड़ेगा। तो इस, इस हिसाब से सबसे बेस्ट आंसर कौन सा हो गया, ऑप्शन नंबर ए। एक कॉन्सेप्ट था, इसमें एज सच और कुछ ज्यादा मेहनत नहीं करना। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर अपना 84, निम्नलिखित में से कौन सा ईंधन नहीं है? हम सबको पता है कि यूरेनियम, यूरेनियम का हम इस्तेमाल करते हैं किसमें, नाभिकीय विखंडन में, एटॉमिक बम बनाने में, न्यूक्लियस, न्यूक्लियर को तोड़ करके जो बनाया जाता है उसमें यूरेनियम का इस्तेमाल हो जाता है। थोरियम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, रेडियम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन पूछ रहा है नॉट अ फ्यूल, जिसको ईंधन के रूप में इस्तेमाल नहीं कर सकते, वो कौन सा है, हीलियम। क्योंकि हीलियम कैसा है, एक नोबल गैस है, और हीलियम कभी भी जलाएंगे या कुछ भी करके उससे ईंधन रिकवर नहीं कर सकते। चलिए आगे देखते हैं, which one of the following is not correct, इसमें से कौन सही नहीं है। बोल रहा है the theory of evolution was propounded by Charles Darwin, बिल्कुल सही है। अगला बोल रहा है splitting of nucleus of an atom is called fusion, किसी परमाणु के नाभिक का टूटना संलयन कहलाता है। ये गलत बात है दोस्त, क्या है देखो, हम लोग ये ऑलरेडी क्लास में हम लोग बहुत अच्छे से कर चुके हैं, इस चीज को समझिएगा। मान लीजिए मेरा ये एक न्यूक्लियस है, ठीक है, मेरे न्यूक्लियस है, ये देखिएगा ध्यान से, न्यूक्लियस है, तो न्यूक्लियस के अंदर क्या मिलता है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, ये दोनों मिलकर क्या बनता है, न्यूक्लियस, जिसको हम लोग नाभिक बोलते हैं। एक चीज को अब याद रखना है, जब भी नाभिक टूट करके दो अलग-अलग हिस्सा में बटेगा तो इसको बोलते हैं विखंडन, इंग्लिश में बोलते हैं फिजन, टूट जाना। और एटम बम में क्या होता है, न्यूक्लियस टूट करके दो हिस्सा में अलग-अलग हिस्सा में क्या हो जाता है, विभाजित हो जाता है। और जब फ्यूजन होता है तो उसमें क्या होता है, दो अलग-अलग छोटा-छोटा न्यूक्लियस रहता है, वो जुड़ करके क्या बनता है, एक बड़ा न्यूक्लियस बना देता है। इसको बोलते हैं संलयन, नाभिक के संलयन। तो नाभिक संलयन और विखंडन क्या है, दोनों अलग-अलग विधि है। अब इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग को पता होना चाहिए, जिस जैसे कि क्या क्या चीज पता होना चाहिए। सबसे पहला चीज क्या है, अगर आपसे बोलेगा कि जो नाभिक के संलयन है यानी कि न्यूक्लियर फ्यूजन, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, संलयन, संलयन, नाभिक के संलयन के बारे में दो तीन पॉइंट अपने को पता होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट। पहला कि नाभिक संलयन कहाँ पे हो रहा है, सूर्य में, सन में, सूरज में क्या होता है, नाभिक संलयन। दूसरा हम लोग को पता होना चाहिए जो हाइड्रोजन बॉम्ब होता है, हाइड्रोजन बॉम्ब होता है, हाइड्रोजन बॉम्ब में भी क्या होता है, नाभिकीय संलयन होता है। तीसरा हम लोग को एक पॉइंट याद होना चाहिए कि नाभिक संलयन में क्या होता है कि दो छोटा-छोटा न्यूक्लियस आपस में जुड़ करके N1 और N2 न्यूक्लियस था आपस में जुड़ करके एक बड़ा न्यूक्लियस बना देता है, जिसको हम लोग N बोलते हैं। और जो जुड़ने का काम होता है बेसिकली वो हाइड्रोजन का आइसोटोप करता है। हाइड्रोजन का तीन आइसोटोप होता है, एक होता है नॉर्मल हाइड्रोजन, एक होता है हमारा ड्यूट्रियम और एक होता है मेरा ट्रीटियम। जो नॉर्मल हाइड्रोजन होता है उसका एटॉमिक नंबर वन होता है, जो ड्यूट्रियम होता है उसका भी वन होता है, जो ट्रीटियम होता है उसका भी वन होता है। लेकिन जो मास होता है यानी द्रव्यमान संख्या यानी एटॉमिक वेट देखेंगे, जिसका एटॉमिक वेट वन होता है, इसका एटॉमिक वेट टू होता है, इसका एटॉमिक वेट थ्री होता है। ये जो टू और थ्री वाला है एटॉमिक वेट वाला, इसी को हम लोग भारी जल भी बोलते हैं, हेवी वाटर के लिए भी इस्तेमाल करते हैं, हेवी वाटर के लिए भी इसी का आइसोटोप का इस्तेमाल होता है। और इन सब में हम लोग को एक पॉइंट और याद रखना है, कभी अगर पूछ दिया कि ये जो तीनों आइसोटोप है इसमें से रेडियो एक्टिव कौन सा होता है, तो जो ट्रीटियम होता है ये क्या होता है मेरा, रेडियो एक्टिव होता है। तो ट्रीटियम का क्या खासियत होता है, तो ट्रीटियम के जो न्यूक्लियस होता है उसके अंदर में एक प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन मिलता है। जो ड्यूट्रियम होता है इसके अंदर में क्या मिलता है, इसके अंदर में एक न्यूट्रॉन, एक प्रोटॉन और एक न्यूट्रॉन मिलता है। और जो हाइड्रोजन वाला होता है इसमें क्या होता है, एक प्रोटॉन और जीरो न्यूट्रॉन। तो ये बात अपने को पता होना चाहिए। और भारी जल के रूप में किसका इस्तेमाल करते हैं, ड्यूट्रियम का। ट्रीटियम का क्यों नहीं करते हैं, कर सकते हैं, लेकिन ये क्या होता है, आइसोटोप होता है, रेडियो एक्टिव होता है, हाइड्रोजन का एक ऐसा आइसोटोप है। तो अपने को पता होना चाहिए कि किसका इस्तेमाल करते हैं नाभिक संलयन में, तो हाइड्रोजन का आइसोटोप को ईंधन के रूप में इस्तेमाल करते हैं। तो ईंधन क्या हो जाएगा, हाइड्रोजन का आइसोटोप। और एक बात पता होना चाहिए लास्ट, बहुत इंपॉर्टेंट ये बात ये है कि जब भी नाभिक संलयन होता है, जैसे एटम बम में हो गया या सूरज में जो हो रहा है, तो ऊर्जा जो उत्पन्न होता है नाभिक के विखंडन यानी न्यूक्लियस को तोड़ने से भी ऊर्जा उत्पन्न हो रहा है, जोड़ने से भी उत्पन्न हो रहा है, लेकिन जुड़ने से जिसको हम लोग संलयन बोलते हैं, इसमें जो ऊर्जा उत्पन्न होता है ये सबसे अधिक होता है। जुड़ने पे जो ऊर्जा उत्पन्न होता है वो सबसे ज्यादा अधिक होता है, टूटने से भी जो ऊर्जा उत्पन्न होता है उससे भी अधिक होता है। तो आपको अगर एक क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि एटम बम ज्यादा खतरनाक है या न्यू हाइड्रोजन बम, तो बोलिएगा कि सबसे ज्यादा ऊर्जा के दृष्टिकोण से देखा जाए तो ऊर्जा के दृष्टिकोण से ऊर्जा ज्यादा उत्पन्न किसमें होता है, हाइड्रोजन बम में। लेकिन ज्यादा खतरनाक क्यों बन जाता है एटम बम, क्योंकि भैया एटम बम में विस्फोट होने के बाद उसके बाद जो है न्यूक्लियर मटेरियल है वो, तो उसका डीके शुरू हो जाता है, अल्फा बीटा गामा ये सब किरणें जो है निकलने लगती है, और उससे क्या हो जाता है, बहुत लंबे समय तक जो है नुकसान होता है लोग। जैसे फैटमैन और लिटिल बॉय जो दो बम गिरा था जापान में, हिरोशिमा और नागासाकी में, दो ठो न्यूक्लियर बम गिरा था, एक फैटमैन था और एक था लिटिल बॉय, ये भी याद रखना है। तो वो क्या था, हाइड्रोजन बम था। तो इसमें एक और खासियत क्या है कि इसका जब भी विस्फोट होता है या इसमें जो ऊर्जा उत्पन्न होता है ये सबसे क्या होता है, अधिक होता है, इस चीज को भी याद रखना है। और एक लास्ट पॉइंट जो अपने को पता होना चाहिए कि इससे जो ऊर्जा उत्पन्न होता है वो कभी भी क्या होता है, उसमें अल्फा बीटा और गामा किरणें रिलीज नहीं होती। तो अल्फा बीटा और गामा किरणें कभी भी इसमें रिलीज नहीं होती है। अब ये अल्फा बीटा गामा कण कैसा होता है, क्या होता है, नहीं होता है, इससे जब रिलेटेड क्वेश्चन आएगा उस समय हम लोग उसको डिटेल से देख लेंगे। अभी के लिए इस चीज को याद रखना है। तो चलिए हम लोग देखते हैं क्वेश्चंस को कि ये संलयन वाला स्टेटमेंट क्या था, गलत था, तो ऑप्शन गलत पूछा था तो यही क्या हो गया, गलत हो गया। बाकी ड्राई सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड होता है, बिल्कुल सही है। और ग्राहम बेल ने जो है टेलीफोन का आविष्कार किया था, ये बात भी बिल्कुल सही है। तो हमेशा याद रखना, विखंडन इसको बोलते हैं न्यूक्लियस का टूट करके अलग अलग हो जाना, और संलयन जुड़ जाना, विखंडन संलयन। विखंडन में भी ऊर्जा उत्पन्न होगा, संलयन में भी ऊर्जा उत्पन्न होगा। विखंडन में जो ऊर्जा उत्पन्न होता है वो भी बहुत ज्यादा होता है, लेकिन जो संलयन में ऊर्जा उत्पन्न होता है वो विखंडन से भी ज्यादा होता है। इस चीज को याद रखना। और क्या अंतर है, संलयन वाला जो प्रोसेस होता है वो सूरज और हाइड्रोजन बम में, विखंडन वाला जो हो रहा है वो एटम बम और नाभिक भट्टी। नाभिक भट्टी जो हम लोग बिजली बनाने के लिए जो नाभिक यूरेनियम का इस्तेमाल करते हैं उसमें होता है, ठीक है ना। और यूरेनियम जो सबसे बेस्ट क्वालिटी का होता है वो यू, इसका एटॉमिक नंबर हो गया 92, 238, यूरेनियम 238, इस चीज को याद रखना। चलिए अगला देखिए, वैज्ञानिकों ने नवीन सापेक्षिक सिद्धांत, who scientist new relativity theory, तो ये फैक्चुअल क्वेश्चन है, याद रखना। जीबी नार्लिंकर, नार्लिंकर, जीबी नार्लिंकर। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। पीत पिंड कहाँ पाई जाने वाली कोशिका का संहिता, collection of cell found in ovary, इस चीज को याद रखना है। ऐसा जिसके बारे में और हम लोग को डिटेल में देखेंगे जब इससे रिलेटेड क्वेश्चन जो है वो चैप्टर्स में जो पूछा जाएगा। इसके बारे में भी हम लोग को पता है कि a man meet with an accident and need a blood transfusion. अचानक से अगर मान लीजिए एक्सीडेंट हो गया और किसी इंसान को जो है ब्लड का जरूरत पड़ गया, तो उस केस में हम किस ब्लड का इस्तेमाल करेंगे कि, कि हमको हम टेस्ट करने का भी समय नहीं है, हमको तुरंत जान बचाना है, तो हम कौन सा ब्लड देखेंगे कि कौन सा अवेलेबल है। अगर वो ब्लड मिल गया तो हम तुरंत उसको टेस्ट करेंगे और तुरंत क्या कर देंगे, उसको उसके अंदर जो है डाल देंगे, उसको चढ़ा देंगे ब्लड। तो यहाँ पे याद रखना है ओ नेगेटिव। और कैसे होता है इसके बारे में थोड़ा सा एक हम जानकारी दे देते हैं। जैसे कि अगर आप देखिएगा ध्यान से कि अगर किसी का ब्लड ग्रुप ए है, इसका कहने का मतलब क्या होता है, किसी का ब्लड ग्रुप बी है, किसी का ए बी है और किसी का ओ है, इसका मतलब क्या होता है। हमेशा हम लोग पढ़ते आए हैं कि जैसे कि कोई भी फीमेल होता है या मेल होता है, ये डिसाइड कौन करता है, हमारा क्रोमोसोम। क्रोमोसोम का संख्या कितना होता है, 46, और पेयर में पूछा जाए तो 23, बचपन से पढ़ते आए, ये तो बेसिक सा चीज़ है। अगर एक्स एक्स हुई तो क्या बोलते हैं हम लोग, फीमेल होगी, और अगर एक्स वाई हुआ तो क्या बोलते हैं, मेल होगा। यानी कि अगर ये वाला एक्स को देखे तो यही डिसाइड करता है, और जो पिता होता है उसी के पास होता है ये एक्स और वाई दोनों। महिला के पास जो होता है वो एक्स ही एक्स होता है, यानी महिला कभी भी ये डिसाइड नहीं कर सकती है कि वो लड़का पैदा करेगी या लड़की पैदा करेगी। ये डिसाइड कौन करता है, ये मेल ही डिसाइड करता है। मेल का अगर एक्स क्रोमोसोम गया तो महिला पैदा होगी, और अगर वाई गया तो पुरुष पैदा होगा। अब इसी तरीके से ब्लड का भी पेयरिंग होता है। तो अगर मेरा किसी का ब्लड ग्रुप ए है, इसका मतलब है उसके पास आई ओ और आई ए है।
किसी का बी है उसका मतलब क्या है, आई ओ है और आई बी है। किसी के पास ए बी है इसका मतलब ए है और आई बी है। और किसी के पास ओ है तो ना इसके पास ए है ना ही इसके पास बी है, इसके पास दोनों क्या है, ओ है। तो इस तरीके से अगर हम देखेंगे तो ओ ब्लड ग्रुप वाला जो होता है यूनिवर्सल डोनर होता है। अब इसमें एक और फैक्टर होता है प्लस का और नेगेटिव का। अगर एक प्रोटीन जो है वो प्रेजेंट रहता है तो उसको प्लस बोलते हैं, और एक प्रोटीन है वो एब्सेंट रहता है तो उसको क्या बोलते हैं, माइनस बोलते हैं। और वो प्रोटीन क्या है, R H factor, R H factor. अब इसके ऊपर जो है एक अलग से डिटेल में हम लोग वीडियोस भी बना सकते हैं क्योंकि ये बहुत बड़ा चैप्टर है। जैसे उसमें बोल दिया जाए कि मान लीजिए ए का बी आ हो जाता है किससे, बी के साथ, ए का शादी हो जाता है बी के साथ, तो जो बच्चा पैदा होगा उसका कौन कौन सा ब्लड ग्रुप का पॉसिबिलिटी हो सकता है। तो यही और यही है पॉसिबिलिटी, यानी कि अगर ए वाला अपना ब्लड लेके जाएगा तो ये ब्लड का पॉसिबिलिटी मिलेगा और बी वाले के पास ये पॉसिबिलिटी होगा। अब अगर इसको हम ध्यान से देखेंगे तो एक तो हो गया पहला कि दोनों का आई ओ आई ओ हो जाए, यानी ब्लड ग्रुप कैसा मिलेगा, ओ मिलेगा। दूसरा हो सकता है आई ओ इसका है और बी आए तो क्या मिलेगा, आई ओ आई बी, यानी ब्लड ग्रुप क्या मिल जाएगा, बी वाला। तीसरा कंडीशन हो सकता है कि आई ए और आई ओ चला जाए तो क्या मिल जाएगा, आई ए आई ओ, तो ये कौन सा ब्लड ग्रुप हो जाएगा, ये हो जाएगा ए ब्लड ग्रुप। और लास्ट वाला कंडीशन है कि ए और बी दोनों वाला कंबाइन कर जाए तो आई ओ, आई ए और आई बी आ जाएगा, यानी ब्लड ग्रुप क्या मिल जाएगा, ए बी। तो यही पर एक क्वेश्चन और बन जाता है कि किन दोनों के बीच में अगर शादी होगा और चार बच्चे अगर पैदा होते हैं और चारों का ब्लड ग्रुप अलग अलग होगा तो ऐसा कौन सा ब्लड ग्रुप का अगर शादी करेंगे तो चारों बच्चों का जो पैदाइश होगा चारों का ब्लड ग्रुप अलग अलग मिल सकता है। तो अगर या तो पापा ए ब्लड ग्रुप वाले हो, मम्मी बी बी वाले हो, या तो मम्मी ए वाली हो और पापा बी वाले हो, तो इस ब्लड ग्रुप में मिलेगा तो बच्चा का चारों पॉसिबिलिटी मिल सकता है। ए भी हो सकता है, बी भी हो सकता है, ओ भी हो सकता है और ए बी भी हो सकता है। और नेगेटिव या पॉजिटिव होना जो है वो आर एच फैक्टर पर डिपेंड करता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। बोल रहा है which one of the following is not produce in our body. Body में कौन चीज प्रोड्यूस नहीं होता है? विटामिन ए बॉडी में हमारा प्रोड्यूस नहीं होता, क्योंकि विटामिन जो है बेसिकली बॉडी में प्रोड्यूस नहीं होता है। केवल एक विटामिन है जो बॉडी में सिंथेसिस हो सकता है, वो विटामिन डी है, जिसको हम लोग पढ़े थे लास्ट टेस्ट नंबर वन में कि अल्ट्रा जो पराबैंगनी किरणें होती है उसका अगर लिमिटेड अमाउंट को अगर इस्तेमाल किया जाए, सुटेबल डोज को, तो हम लोग विटामिन डी का जो है बॉडी में ही हम उसको क्या कर सकते हैं, उसको उत्पन्न कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन्टी के आगे, एटी नाइन तक हो गया, नाइन्टी बोला जा रहा है नाइन्टी में कि इटाई इटाई रोग जो हुआ ये किसके पॉइजनिंग की वजह से होता है। तो हम लोग बहुत अच्छे से पता है इटाई इटाई किसकी वजह से होता है, कैडमियम का पॉइजनिंग की वजह से होता है। इसमें क्या होता है, फेफड़ा वगैरह जो है सड़ जाता है, बहुत डेंजरस डिजीज है। और पहली बार इसको कहाँ पे ऑब्जर्व किया गया था, जापान में, इसलिए इसका नाम जो है इटाई इटाई रखा गया, जापानीज नेम के ऊपर बेसिकली इसका नेम है। बाकी इतना याद रखना कि इटाई इटाई किससे रिलेटेड है, कैडमियम पॉइजनिंग।
इलिसा टेस्ट किसके लिए है? इसके लिए है एड्स के लिए, amino deficiency syndrome. HIV AIDS का जो टेस्ट होता है उसका नाम क्या है? इलिसा। एचआईवी टेस्ट का जो टेस्ट होता है उसका नाम क्या है? इलिसा। इस चीज को याद रखना है। और इलिसा का अगर कभी कोई फुल फुल फॉर्म पूछ दे तो क्या बताना है? Enzyme linked immunosorbent assay, enzyme linked immunosorbent assay. चलिए क्वेश्चन नंबर 91 हो गया, क्वेश्चन नंबर 92 पे आते हैं हम लोग। How does sexual reproduction leads to genetic variation, कि अगर हम लोग लैंगिक जनन से अनुवांशिक विचारण कैसे होता है ये अगर जानना चाहेंगे तो इसमें हर एक पॉसिबिलिटी जो दिया हुआ है, जैसे कि by blending of gene, by changing of chromosome number, by shuffling of gene, इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। क्योंकि जो पेरेंट्स होते हैं उससे बच्चा जो है एकदम अलग होता है। आप, आप एक बात बताइए, आप अपने मम्मी या पापा को देखेंगे, क्या आप उनके सिमिलर हो सकते हैं? लेकिन एग्जैक्टली कॉपी हो सकता है? नहीं हो सकता। इसके पीछे रीज़न क्या है? यही रीज़न, जीन जब दो लोगों का फ्यूज़न होता है तो जीन का ब्लेंडिंग होता है, ठीक है ना। उसके बाद चेंज इन क्रोमोसोम, कौन सा क्रोमोसोम इसका लिया जाएगा कौन सा उसका लिया जाएगा वो पता नहीं होता है, वो सिलेक्ट होता है बाय शिफ्टिंग ऑफ जीन्स। फिर जो लिया गया है उसका भी पोजीशन हो सकता है कि आगे पीछे रहा, रहे, जैसा उस, उसके जीन में था वैसा जरूरी नहीं कि इसमें रहे। तो इसमें क्या हो जाएगा? All of the above. Which day is known as diabetic day? Sugar के डे के रूप में जिसको किसको मनाया जाता है, तो याद रखना है किसको मनाया जाता है? 14 नवंबर। डायबिटिक पेशेंट क्या होता है? डायबिटिक पेशेंट वो होता है जिसमें बेसिकली इंसुलिन का जो प्रोडक्शन जो है वो क्या हो जाता है, पैनक्रियास के पास जो एक इंसुलिन होता है, इंसुलिन का प्रोडक्शन क्या हो जाता है, बॉडी में कम हो जाता है। इस वजह से क्या होता है, जो मेटाबॉलिक एक्टिविटी होता है शुगर का वो ठीक से नहीं हो पाता है, और उस वजह से ब्लड पे क्या होता है, शुगर राइज होने लगता है। क्योंकि शुगर का अगर मेटाबॉलिक एक्टिविटी सही से हो पाएगा, उस मेटाबोलाइज हो जाएगा शुगर, तो वो फैट में कन्वर्ट हो जाएगा और लीवर वगैरह में स्टोर हो जाएगा। लेकिन वही क्या होता है, मेटाबोलाइज नहीं हो पाता है, और इसीलिए ब्लड शुगर का लेवल क्या होता है, राइज करता जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। बोल रहा है फिरोमोन्स। फिरोमोन्स क्या है? एक हार्मोन है जो किस में पाया जाता है, इंसेक्ट में पाया जाता है। एक फैक्चुअल क्वेश्चन है जिसके बारे में पता होना चाहिए, ठीक है ना। इसी से एक दूसरे को वो आइडेंटिफाई कर पाते हैं, पहचान पाते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number 95, nitrogen liberation occur through. Nitrogen को जो लिबरेट किया जाता है, हम लोग पढ़े हैं, एक होता है नाइट्रेट्स, नाइट्रेट्स और दूसरा होता है नाइट्राइट्स।
नाइट्रेट्स एंड नाइट्राइट्स में दोनों में अंतर यही होता है कि दोनों अलग अलग ऑक्साइड का, नाइट्रोजन का ऑक्साइड का फॉर्म है। और ये और एक होता है अमोनिया एन एच फोर प्लस। जो प्लांट होता है उसके साथ एक समस्या है, प्लांट जो है डायरेक्टली नाइट्रोजन को ले नहीं सकता है, या तो वो अमोनिया के फॉर्म में लेगा, या तो नाइट्रेट्स के फॉर्म में लेगा, या तो नाइट्राइट्स के फॉर्म में लेगा। लेकिन जितना यूज होना होता है होता है, बाकी का बाकी क्या होता है वापस नाइट्रोजन के फॉर्म में जो है कन्वर्ट हो जाता है। तो इसमें आपको बोला जा रहा है कि चार स्टेटमेंट दिया हुआ है, इसमें से सबसे बेस्ट स्टेटमेंट कौन सा होगा। हमेशा याद रखना है कि नाइट्रोजन का संख्या इतना अधिक है कि the amount of terrestrial and atmospheric nitrogen is unaffected. स्थलीय, मंडलीय और वायुमंडलीय नाइट्रोजन की मात्रा अप्रभावित रहती है, क्योंकि नाइट्रोजन का जो सिंथेसिस होता है वो बहुत मतलब स्लो नहीं होता है, बहुत तेजी से हो जाता है। नाइट्रेट और नाइट्राइट्स अगर यूज हुआ मिट्टी में प्लांट के द्वारा तो ठीक है, नहीं तो वो क्या होता है इन्वायरमेंट में नाइट्रोजन में कन्वर्ट होकर के स्किप कर जाता है, इसीलिए अनअफेक्टेड रहता है उसका मात्रा। तो इस चीज़ को याद रखना। अभी थोड़ा देर पहले देखे थे कि हेवी वाटर इस क्या होता है, हेवी वाटर किसको बोलते हैं, थोड़ा देर पहले देखे थे कि हाइड्रोजन का जो आइसोटोप होता है उसी को क्या बोलते हैं, भारी पानी बोलते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए में तो सही आंसर नहीं था, चार डिग्री लिखा हुआ था, ठीक है ना, ये बात सही है, लेकिन इसको हेवी वाटर नहीं बोलते। यहाँ पे क्या बोला था, भारी पानी वह पानी है जिस भारत का, मतलब पानी का टेम्परेचर चार डिग्री सेल्सियस हो उसको भारी बोलते हैं, ये गलत बात है। इस चीज को याद रखिएगा कि पानी का अगर आपसे कभी पूछ दे कि पानी का जो डेंसिटी होता है, घनत्व जो होता है वो सबसे अधिक कब होता है, तो पानी का घनत्व अधिक क्या होता है, चार डिग्री सेल्सियस पे। और पानी का आयतन सबसे कम कब होता है, चार डिग्री सेल्सियस पे। दोनों चीज को याद रखना है कि डेंसिटी सबसे अधिक कब होता है पानी का, तो पानी का डेंसिटी सबसे ज्यादा मैक्सिमम कब होता है, मैक्सिमम होता है चार डिग्री सेल्सियस पे। और डेंसिटी के अलावा अगर आपसे वॉल्यूम पूछ दे यानी आयतन, पानी का घनत्व के अलावा अगर आयतन पूछ दे, वॉल्यूम जो है मिनिमम कब होता है, तो वॉल्यूम मिनिमम होता है चार डिग्री सेल्सियस पे, क्योंकि पानी का संरचना अलग तरीके का होता है, इस वजह से ऐसा होता है। पहला ऑप्शन हो गया। अब हम लोग देखते हैं ऑप्शन नंबर बी, जिसमें कैल्शियम और पोटेशियम के अविलय लवण होते हैं, उसको बोलते हैं, नहीं ऐसा कुछ नहीं है, हेवी वाटर उसको भी नहीं बोलेंगे, चलिए गलत है। जिसमें हाइड्रोजन का स्थान आइसोटोप ले लेता है, बिल्कुल हाइड्रोजन के जगह में कौन सा हो सकता है, ड्यूट्रियम भी आ सकता है या फिर ट्रिटियम भी आ सकता है, लेकिन ट्रिटियम को हम लोग इन जनरल यूज नहीं करते, ड्यूट्रियम को यूज करते हैं। क्यों नहीं करते? क्योंकि जो ट्रिटियम होता है वो कैसा होता है, आइसोटोपिक, रेडियो एक्टिव होता है नेचर में। तो ये ऑप्शन नंबर सी जो होता है वो ज्यादा सही दिख रहा है। जिसमें ऑक्सीजन की स्थिति उसका आइसोटोप ले लेता है, तो ऑक्सीजन का कोई आइसोटोप नहीं लेता है हेवी वाटर में। हेवी वाटर जो होता है उसको हम लोग डिनोट करते हैं डी टू ओ से, डी टू ओ यानी हाइड्रोजन को कौन रिप्लेस कर दिया, हाइड्रोजन को रिप्लेस कर दिया ड्यूट्रियम। हाइड्रोजन को कौन रिप्लेस कर दिया, ड्यूट्रियम। और ड्यूट्रियम क्या है, हाइड्रोजन का ही एक आइसोटोप।
जिसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं समस्थानिक। क्या बोलते हैं? समस्थानिक। आइसोटोप को क्या बोलते हैं? समस्थानिक। समस्थानिक किसको कहेंगे? एक ऐसा तत्व का समूह जिसका परमाणु क्रमांक संख्या क्या होगी? सेम होगी, लेकिन परमाणु भार जो होगा वो अलग अलग होगा। क्यों अलग अलग होगा? क्योंकि प्रोटॉन तो सेम है, प्रोटॉन की संख्या सेम है, हाइड्रोजन में भी ड्यूट्रियम में भी, दोनों में प्रोटॉन क्या है? एक ही एक है। लेकिन अगर हम उसमें जाकर के देखेंगे ध्यान से तो हमको क्या देखने को मिलेगा कि जो न्यूक्लियस के अंदर में जो प्रोटॉन है वो सेम भले ही है, लेकिन जो न्यूट्रॉन का संख्या है वो दोनों में अलग अलग है। हाइड्रोजन में न्यूट्रॉन का संख्या जीरो है, जबकि अगर हम ड्यूट्रियम में देखेंगे तो प्रोटॉन का संख्या एक है। इस चीज को याद रखना है। चलो आगे बढ़ते हैं। Which one of the following statement is true for benzene. अब यहाँ पे बेंजीन के बारे में पूछ रहा है कि इसमें सिग्मा बॉन्ड और पाई बॉन्ड के बारे में पूछ रहा है, तो इसका कॉन्सेप्ट क्या होता है देखिएगा, समझ लीजिएगा। इसके बाद ये क्वेश्चन नंबर नाइन का, जैसे बेंजीन का स्ट्रक्चर अपने को पता होना चाहिए, बहुत सारे एग्जाम में ये पूछ दिया। तो यहाँ पे जहां जहां ज्वाइंट है यहाँ पे क्या लगा हुआ है मेरा? कार्बन लगा हुआ है। क्या लगा हुआ है? कार्बन। बेंजीन में जब कार्बन लगा रहता है, उसके अलावा बेंजीन में क्या होता है कि अगर यहाँ पे हम ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे डबल बॉन्ड हर थोड़े दूर में क्या होगा, अल्टरनेट डबल बॉन्ड रहता है। क्या है इसका मतलब देखना ध्यान से। अब यहाँ पे क्या लगा हुआ रहेगा, इस हाइड्रोजन पे एक दो तीन, तीन बॉन्ड हो गया, तो एक चौथा यहाँ हो गया, पांचवा। अब देखो कॉन्सेप्ट क्या है दोस्त, कॉन्सेप्ट ये है कि जो सिंगल बॉन्ड होता है इसको हम लोग बोलते हैं सिग्मा बॉन्ड। क्या बोलते हैं? सिग्मा बॉन्ड। इसको बोलते हैं सिग्मा बॉन्ड। जो डबल बॉन्ड होता है इसमें क्या होता है, एक सिग्मा बॉन्ड होता है प्लस एक पाई बॉन्ड होता है, इसको हम लोग बोलते हैं पाई बॉन्ड। ये हो गया एक टाइप का बॉन्ड, ये हो गया दूसरा टाइप का बॉन्ड। तो अगर आपसे बोलेगा सिंगल बॉन्ड है केवल, तो उसमें सिग्मा बॉन्ड है और पाई बॉन्ड है, तो बोलना केवल सिग्मा बॉन्ड है एक, पाई बॉन्ड जीरो। अगर डबल बॉन्ड है तो उसमें सिग्मा बॉन्ड कितना होता है, उसमें सिग्मा बॉन्ड होता है एक और पाई बॉन्ड कितना होता है एक, तो दोनों मिला कितना हो गया दो बॉन्ड, इसीलिए दो बॉन्ड बोलते हैं। और जो ट्रिपल बॉन्ड होता है, जो ट्रिपल बॉन्ड होता है उसमें कितना बॉन्ड होता है, उसमें एक सिग्मा होता है दोस्त और दो पाई बॉन्ड होता है, दो पाई बॉन्ड होता है, तो दोनों मिला के कितना हो गया तीन, तो टोटल कितना बॉन्ड होता है तीन। तो अगर हम बेंजीन में देखेंगे ध्यान से तो बेंजीन में हमसे पूछ रहा है कि कितना सिग्मा बॉन्ड है, कितना पाई बॉन्ड है, इसी के बारे में जानकारी हासिल करना चाहता है। सिंपल से गिन लो, सिंगल बॉन्ड कितना है, एक दो तीन चार पाँच छः। यहाँ पे जो अगर हम देखेंगे ध्यान से तो कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में कितना है, सिंगल बॉन्ड होता है, तो यानी कि कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में जो बॉन्ड है उसमें केवल कौन सा बॉन्ड मिल रहा है, सिग्मा बॉन्ड मिल रहा है। और इसका संख्या कितना ठो है, इसका संख्या छह ठो है। अगला कार्बन और कार्बन के बीच में बॉन्ड है, तो कार्बन कार्बन के बीच में बॉन्ड है, तो कार्बन और कार्बन के बीच में एक यहाँ पे एक बॉन्ड है, देखो ये वाला एक बॉन्ड है यहाँ पे, ठीक है ना, एक यहाँ पे बॉन्ड है, एक यहाँ पे बॉन्ड है, और यहाँ पे जो बॉन्ड है वो सिंगल सिंगल, यानी कार्बन और कार्बन के बीच में तीन सिग्मा बॉन्ड है, ठीक है, और सिंगल वाला है, और कार्बन और कार्बन के बीच में तीन डबल बॉन्ड है, तीन डबल बॉन्ड है। तो अभी हम लोग क्या देखे थे, डबल बॉन्ड का मतलब क्या होता है, एक सिग्मा, एक डबल बॉन्ड में एक सिग्मा होता है और एक पाई होता है। तो यहाँ पे टोटल कितना है, तीन है, यानी तीन में कितना होगा, तीन सिग्मा होगा और तीन पाई होगा। टोटल जोड़ दो, यहाँ पे छः था, छः सिग्मा प्लस तीन सिग्मा प्लस तीन सिग्मा प्लस तीन पाई, तो टोटल संख्या देखते हैं, यानी कितना हो गया, बारह सिग्मा बॉन्ड होगा और तीन पाई बॉन्ड होगा। इसको कैलकुलेट करने का तरीका हम सिखा दिए हैं, हो सकता है कि बहुत सारा लोग बता देगा सिंपल सा तरीका कि इस तरीके से कर लो, ये डबल वाला को गिन लो, ये ऐसा होता है वैसा होता है, वैसे काम नहीं चलेगा। अपने को याद होना चाहिए कि सिंगल बॉन्ड जो होता है उसमें केवल सिग्मा बॉन्ड मिलेगा, पाई क्या होता है, जीरो, इसका संख्या क्या होता है, जीरो, यानी सिग्मा बॉन्ड में पाई नहीं मिलता है। सिंगल बॉन्ड जो होता है ये क्या है, सिंगल बॉन्ड है। ये क्या है मेरा, ये मेरा डबल बॉन्ड है, और ये क्या है मेरा, ये मेरा है ट्रिपल बॉन्ड। ये क्या है मेरा, ट्रिपल बॉन्ड। तो जो डबल बॉन्ड है उसमें क्या खासियत है, उसमें एक सिग्मा एक पाई, जो ट्रिपल बॉन्ड है उसमें एक सिग्मा और दो पाई। तो यहाँ पे हम कैलकुलेट कर लेंगे कितना सिंगल बॉन्ड है कितना डबल बॉन्ड है, जो होता है जैसा होता है उसको लिखेंगे। अब जब वापस ऐड करेंगे तो यहाँ पे क्या देखने को मिल रहा है, देखो ध्यान से, ऑप्शन है it contain six sigma and six pi, option गलत। It contain twelve sigma and six pi, गलत। It contain twelve sigma and three pi bond, ये ऑप्शन क्या हो गया, ऑप्शन नंबर सी सही हो गया। आया बात समझ में? चलो अब आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 98, निम्नलिखित में से किस विटामिन को हार्मोन माना जाता है? किस विटामिन को हार्मोन माना जाता है? थोड़ा देर पहले देखिए क्या, विटामिन डी को, क्योंकि अगर हम लोग यूवी पराबैंगनी किरणों का अगर सही डोज में अगर इस्तेमाल करेंगे तो हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको बॉडी के अंदर ही क्या कर सकते हैं, प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो option number D. Question number 99, DNA fingerprint का उपयोग द्वारा इंग्लैंड में पहला अपराध किस वर्ष में हल किया गया था? 1983। फैक्चुअल क्वेश्चन है, ठीक है ना, फैक्चुअल क्वेश्चन है, याद रखना होगा इसको, बाकी ऐसा इसमें कॉन्सेप्ट नहीं है। और डीएनए फिंगरप्रिंटिंग अगर पूछ दे कि क्या होता है, तो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग क्या होता है कि आपका जो शरीर में जो डीएनए होता है, जैसे कि मांस या त्वचा या बाल कुछ भी, तो उसका जो डीएनए होता है वो यूनिक होता है। तो उस डीएनए का अगर हम अध्ययन करके उस सीक्वेंस का पता लगा ले और उससे फिर मिला ले कि एक्चुअल में मेरा बॉडी में जो डीएनए होगा और यहाँ पे जो डीएनए होगा, हर एक जगह का जो डीएनए होगा वो सेम रहता है। मान लो अगर इसको हम काट करके उधर फेंक दे, गिर गया उधर, मान लो इतना सा चमड़ा उखाड़ दिए और फेंक दिए उधर, मान लो बाद में अगर कोई क्राइम हुआ और वहाँ पे वो चमड़ा का एक हिस्सा मिल गया, उसको उठाएगा, उठा के जाने का फॉरेंसिक वाला उसको जांच करेगा, जांच करके उसका एक सीक्वेंस तैयार करेगा, और उसको शक होगा मेरे पे, मेरा सीक्वेंस तैयार करेगा, उस दोनों को मिला के देखेगा, अगर मैच कर गया तो पता चल जाएगा कि ये इसी इंसान का था, तो तुरंत क्या होगा, पता चल जाएगा उसको। समझ में आया?
चलिए लास्ट क्वेश्चन है, which is not indicator of climate change, कौन जलवायु परिवर्तन का संकेतिक नहीं है। तो इसमें देखिएगा बॉटनिकल इंडिकेटर जैसे कि लाइकन वगैरह ये तो है ही, इसके अलावा स्लो इंडिकेटर ये भी बिल्कुल है, बर्फ पिघलने लगता है तो तुरंत पता चल जाता है कि मौसम जो है यहाँ पे खराब हो रहा है। डिफ्रैक्टिव इंडेक्स यानी कि अगर हम देखेंगे ध्यान से तो जो डिफ्रैक्शन होता है उससे भी पता चल जाता है कि मतलब कि किस तरीके का, मतलब अलोरा वगैरह के बारे में अगर आप सुने होंगे तो उसमें पता होगा कि नॉर्थ पोल साउथ पोल में जो है अलग अलग टाइप का जो है कलर देखने को मिलता है, वेव के फॉर्म में इस तरीके से चलता रहता है, अलोरा का फॉर्मेशन होता है, तो वो सबसे भी पता चलता है कि मौसम में परिवर्तन हो रहा है। लेकिन एक चीज़ है long term change, long term change को हम लोग कभी भी, लॉन्ग टर्म चेंज को यानी कि दीर्घकालीन परिवर्तन को कभी भी हम लोग क्लाइमेट चेंज के श्रेणी में कोई भी इंडिकेटर ऐसा नहीं है जो हम लोग को बता सके, ठीक है ना, कोई भी इंडिकेटर इसके बारे में नहीं बता पाता है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका जो है नॉट पूछा था, इंडिकेटर ऑफ क्लाइमेट चेंज। तो long term change, long term change को कैसे आइडेंटिफाई करोगे? अब जो 600 साल, 700 साल या 100 साल, 150 साल में कोई चेंज आ रहा है धीरे धीरे धीरे, तो उसको जज करना बहुत मुश्किल है। लेकिन अचानक से कोई चीज़ चेंज हो जाता है तो हम तुरंत पकड़ लेते हैं कि हाँ इसमें क्या आ रहा है, कुछ परिवर्तन हो रहा है। तो 100 साल 150 साल में क्लाइमेट चेंज होना ही है, क्लाइमेट चेंज होता है, उससे कोई दिक्कत नहीं है प्रकृति को। दिक्कत ये है कि जो तेज हो, जो चेंज होने का जो गति था वो गति को तेज कर दिया। जैसे कि मान लीजिए तालाब को जमीन में परिवर्तित हो जाना है, ये परिवर्तन होने में मान लीजिए 100 साल डेढ़ सौ सौ साल लगेगा, लेकिन उसको इतना आप तेज कर दिए कि उस दस साल पंद्रह साल में हो जा रहा है, तो उस वजह से क्या हो गया, प्रॉब्लम हो गया। इसका ऑप्शन नंबर क्या हो गया, डी इसका आंसर। तो ठीक है, इसके साथ हम लोग का जो है टेस्ट नंबर टू का भी एक्सप्लेनेशन हो गया। आई होप आपको अच्छा लगा होगा। अब अगर आपको टेस्ट नंबर थ्री चाहिए तो जल्दी ही वेट कीजिए, टेस्ट नंबर थ्री का भी एक्सप्लेनेशन जो है आपको जल्दी ही मिल जाएगा। थैंक यू, फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।